आप देख रहे हैं न्यूज़ मार्केट न्यूज़ मार्केटिंग में आपका स्वागत है।
meghalaya के जयंतिया हिल्स डिस्ट्रिक्ट के कोयला खदान में बाढ़ में 13 दिसंबर से फंसे 15 खनिकों को बचाने के लिए आज बड़ा रेस्क्यू ऑपरेशन चलाया जा रहा है। अभियान में शनिवार को भारतीय नौसेना भी शामिल है। नौसेना की 15 सदस्यीय गोताखोर टीम शनिवार को घटनास्थल पर पहुँच रही है। दूसरी ओर केंद्र सरकार ने भी इस मामले में राज्य को हर संभव सहयोग देने का वादा किया है। इस बीच रेस्क्यू ऑपरेशन में जुटी टीम को खदान से तीन हेलमेट बरामद हुए हैं। तेरह दिसंबर को सुबह पूर्वी जयंतिया हिल्स ज़िले के इस अवैध कोयला खदान के अंदर उस समय पंद्रह मजदूर फंस गए जब वहाँ अचानक पानी भर गया। लगातार जलभराव के कारण बेहद तंग सुरंगों के ज़रिए खदान के अंदर फंसे मजदूरों की मदद के लिए बचाव दल उन तक पहुँच नहीं पा रहा। खदान से पानी निकालने का प्रयास लगातार जारी है, लेकिन हाई पावर पंप नहीं होने के कारण रेस्क्यू करने में मुश्किल आ रही है। दूसरी ओर भारतीय नौसेना के प्रवक्ता ने ट्वीट में बताया कि आंध्र प्रदेश में विशाखापत्तनम से 15 सदस्यीय गोताखोर टीम शनिवार की सुबह पूर्वी जयंतिया पर्वतीय ज़िले के सुदूरवर्ती लुमथारी गाँव पहुंचेगी। उन्होंने कहा कि यह टीम विशेष रूप से ड्राइविंग उपकरण ले जा रही है, जिसमें पानी के भीतर खोज करने में रिमोट संचालित वाहन शामिल हैं। वहीं पंप निर्माता कंपनी किर्लोस्कर ब्रदर्स और कोल इंडिया ने शुक्रवार को संयुक्त रूप से meghalaya के उस सुदूरवर्ती कोयला खदान के लिए 18 हाई पावर पंप रवाना कर दिया, जहाँ 15 खनिक फंसे हुए हैं। आधिकारिक सूत्रों ने बताया कि वायुसेना ने भुवनेश्वर से विमान के ज़रिए 10 पंप पहुँचाए। इस बीच भुवनेश्वर से मिली एक रिपोर्ट के अनुसार ओडिशा दमकल सेवा की 21 सदस्यीय टीम उपकरणों के साथ शुक्रवार को शिलांग के लिए रवाना हो गई। उपकरणों में हाई पावर पंप, हाईटेक उपकरण और तलाशी एवं बचाव अभियान में स्थानीय प्रशासन के लिए मददगार कई गैजेट शामिल हैं। मुख्यमंत्री कोनराड कोनराड संगमा ने कोयला खदान मुद्दे पर राष्ट्रीय राजधानी में गुरुवार को केंद्रीय गृह मंत्री राजनाथ सिंह से मुलाकात की थी। मुख्यमंत्री संगमा ने कहा कि पूरी नदी 200 से 300 फीट नीचे खदान में समा गई। यह खदान मुख्य सड़क से 40 से 50 किलोमीटर दूर है। उनकी मदद के लिए हमें 30 हाई पावर पंप की आवश्यकता है। गोताखोरों ने कई बार सुरंग तक पहुँचने की कोशिश की, लेकिन नाकाम रहे। इससे पहले साल 2012 और 2013 में भी ऐसे ही खदानों में पानी भर जाने से कई खनिकों की मौत हो गई थी। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने इस तरह की खदानों को अवैज्ञानिक और असुरक्षित मानते हुए साल 2014 में meghalaya में कोयला खनन पर रोक लगा दिया था। बावजूद इसके वहाँ पर अवैध खनन अभी भी जारी है। न्यूज़ मार्क 18 की रिपोर्ट।